उद्धरेद आत्मना आत्मानम, ना आत्मानम अवसादयेद, आत्मैव यत्मनो बंधु, आत्मैव रिपूरात्मना मनुष्य का ये कर्तव्य है कि वो अपना पतन न होने दे और स्वयम ही अपना उद्धार करे मनुष्य स्वयम ही अपना मित्र भी है और अपना शत्रु भी जिसने अपने अहम, अपने मन और अपनी इंद्रियों को अपने वश में कर लिया हो वो स्वयम ही अपना मित्र है और जो इनके वश में हो गया पार्थ वो स्वयम ही अपना शत्रु है जो शीद काल और ग्रीश मकाल, सुख और दुख, मान और अपमान में शान्त रहे और संतुलन रखे वो जितेंद्रिय पुरुष सदैव परमात्मा में लीन रहता है किन्तु है पार्थ, बहुत खाने वाले या बिल्कुल ही न खाने वाले या अधिक सोने वाले या बिल्कुल ही न सोने वाले को ये योग सिद्ध नहीं होता जीवन संतुलन का नाम है पार्थ और संतुलिट धंग से जीने वाले मनुश्य का योग उसके दुखों को हर लेता है जैसे वायू रहित स्थान पर दीपक की जोती निश्चल रहती है वैसे ही मोह रहित योगी भी निश्चल रहता है चंचल मन को मनमानी न करने दो पार्थ उसे रोको और उसे अपने आत्मा का अधीन बनाओ तुम्हारी उल्जनों का यही उपचार है मेरी और देखो पार्थ, मेरी और देखो जिसे हर दिशा और हर वस्तु में केवल मैं ही दिखाई दूँ वो तो कभी भटक ही नहीं सकता जो मुझे नहीं भूलता पार्थ, मैं भी उसे नहीं भूलता वो तो संसारिक जीवन व्यतीत करते हुए भी संसार से अलग और मेरे भीतर रहता है हे अरजुन जो योगी सब के सुखदुख को अपना सुखदुख माने वही परमश्रेष्ट है किन्तो योग मार्ग पे चलते चलते मन भटक तो सकता है भटक क्यों नहीं सकता अवश्य भटक सकता है किशव तो फिर ब्रह्मक की प्राप्ति के मार्ग में इस भटकन का परिणाम क्या होता है भटक जाने वाला बादल की भाती चिन भिन होकर कहीं नश्टो नहीं हो जाता किशव वो चाहे लोग हो चाहे परलोग कल्यान कारी शुब कार्य करने वालों की दुर्गती तो हो ही नहीं सकती हे कुंति पुत्र मुझ में मन लगाओ मुझ पर निर्भर होकर योग करो तुम्हें मेरा संशय रहित पूर्ण ग्यान मिल जाएगा हे धनजय सबसे बड़ा सत्य तो मैं ही हूँ मैं ही वो धागा हूँ जिसमें ये सारी प्रकृती मनियों की भांती पिरोई हुई है हे कौन्तेय जल में रस मैं हूँ सूर्य और चंद्रमा में प्रकाश मैं हूँ वेदो में ओमकार मैं हूँ आकाश में शब्द भी मैं ही हूँ मैं ही प्रित्वी में पवित्र सुगंध हूँ मैं ही अगनी में तेज हूँ प्राणियों में जीवन शक्ति मैं हूँ तपस्वियों का तप मैं हूँ हे पार्थ प्रारंभिक बीज मैं हूँ बुद्धि मानों की बुद्धि मैं तेजस्वियों का तेज मैं बलवानों में काम रहिद बल भी मैं ही हूँ और प्राणियों में धर्म के विरुद्ध न जाने वाला काम भी मैं ही हूँ मैं सब में हूँ पार्थ किन्तु सबसे अलग भी हूँ मैं अविनाशी हूँ, मैं निर्गुण हूँ हे पार्थ, मैं बीते हुए सारे कालों, इस बीते हुए आधुने काल और आने वाले सारे कालों के सारे प्राणियों को जानता हूँ परन्तु मुझे कोई नहीं जानता मैं ही जगत का पिता भी हूँ, माता भी और पोशक भी मैं ही रिगवेद हूँ और मैं ही सामवेद मैं ही स्वामी हूँ और मैं ही शिरन मैं ही स्रिजन हूँ और मैं ही विलोपन मैं ही सब का अधार हूँ पार्त मैं ही सब कुछ हूँ, सब कुछ ग्रीश्म भी मैं और वर्षा भी मैं हूँ और हे पार्थ मैं ही संसार का अविनाशी बीज भी हूँ मैं सब का अतिप्रिय मित्र हूँ किन्तु सब के लिए एक जैसा हूँ न कोई मुझे प्रिय है और नहीं अप्रिय परन्तु जो मुझे श्रद्धा से पूजते हैं मित्र वे मुझ में हैं और मैं उन्मे समोहम सर्व भूतेशु नमेद्वेशुस्ति नप्रिया ये भजन्ति तुमाम भक्त्या मईते तेशु चाप्य हम हे कृष्ण आप परब्रम्म है परम्शोदक है आप शाश्वत है दीव्यतत्वग्य है आप ईश्वर है आप अजन्मा है हे गिरिधर किवल आप ही को आपका ज्यान है तो हे योगिश्वर हे ज्यान मूर्टी मैं आपको जानू कैसे आपको पैचानू कैसे कृपया विस्तार से मुझे बताईए कृपया विस्तार से मुझे बताईए मादव हे कुरुश्रेश्ट मेरे विस्तार का तो कोई अंधी नहीं है फिर भी सुनो मैं प्राणियों के रिदय में स्थित आत्मा हूँ अहम आत्मा गुडाकेश सर्व भूता शयस्थिता अहम आदिश्च मध्यंच भूता नाम अन्त एवच हे गुडाकेश मैं ही आरंब भी हूँ मध्य भी और अंतिम का अंतिम छोर भी मैं आदित्यों में विश्णु हूँ मरुतों में मरीची जोतियों में सूर्य और नक्षत्रों में चंद्र हूँ वेदा नाम साम वेदोसमी देवा नाम असमी वासवः इंद्रिया नाम मनश चासमी भूता नाम असमी चेतना मैं वेदों में सामवेद हूँ, देवों में इंद्र हूँ, इंद्रियों में मन हूँ और प्राणियों में चेतना हूँ मैं रुद्रों में शंकर हूँ, यक्ष और राक्षसों में कुबेर हूँ, वसुओं में अग्नी हूँ और पर्वतों में सुमेरू हूँ पुरोहितों में मैं ब्रहसपती हूँ सेनापतियों में कार्तिके और जलाशयों में महसागर महर्शियों में मैं भ्रिगु हूँ वाणी में ओमकार यग्यों में जय यग्य और अडिगों में हिमाले हूँ मैं व्रिक्षों में पीपल हूँ और देव रिशियों में नारध हूँ मैं गंधरवों में चित्र रत हूँ और सिध्धों में कपिल मुनी हे महारथी मैं अश्वों में अमरित से उत्पन होने वाला उचेश रवा हूँ मैं गजों में आयरावत हूँ और मनुशों में नरपती मैं शस्त्रों में वज्र, धेनुओं में काम धेनु, जनकों में काम देव, और नागों में शेश नाग हूँ प्रहलाद दस्चास्मि दैत्या नाम, कालह कलयताम हम, म्रगा नाम चम्रिगेंद्रो हम, वैनते यस्च पक्षिनाम मैं दैत्यों में प्रहलाद हूँ, गणकों में काल हूँ, वनचरों में सिह हूँ, और पक्षियों में विश्णु वाहन गरूड हूँ और हे धनुर्धर, मैं शस्त्रधारियों में राम हूँ, अक्षरों में अकार हूँ मैं कभी न समार्थ होने वाला समय हूँ, मैं चहु मुखी स्रिष्टा हूँ पार्थ मैं ही मृत्यू हूँ पार्थ और मैं ही उन सब का आरंभ हूँ जो आने वाले कालों में जन्म लेने वाले हैं और अभी तक जिनके आरंभ का आरंभ ही नहीं हुआ है मृत्यू हु सर्वहरस्चाहम उदभवस्च भविश्यताम कीर्ति ही श्रीर वाक्च नारी नाम स्मृतिर मेधा ध्रितिक शमा मैं स्त्रियों में कीर्ति, श्रीवाक, स्मृति, मेधा, ध्रिति और ख्षमा हूँ मैं रतुवों में रतुराज हूँ और तेजस्वियों का तेज हूँ मैं गुण हूँ, मैं विजय हूँ, मैं प्रयत्न हूँ मैं यादवों में वासुदेव हूँ और पांडवों में अर्जुन मैं मुनियों में व्यास हूँ और कवियों में शुक्राचार्य या चापी सर्व भूतानाम बीजम तदहम अर्जुन ना तदस्ति विनाय अच्यात मया भूतम चराचरम मैं ही तो उत्पत्ती का बीज हूँ पार्थ वो चाहे चर हो चाहे अचर मेरे बिन तो हो ही नहीं सकता मैं प्राणों का प्राण और जीवन का जीव हूँ हे कमलनेन मेरी आखे खुल चुकी है दुवीदा और आशंका के बादल छट चुके हैं आपने जो कहा वो ही सत्य है और उसके अत्रिक कोई सत्य नहीं यदा यदा ही धर्मस्य ग्ला निर्भवति भारत अभ्युत्तानम अधर्मस्य तदात्मानम स्रजाम्यहं परित्रानाय साधूना विनाशाय चे दुश्कृतां धर्मसंस्थापना थाय संधवामि युगे युगे